हम लोगों ने बहुत चर्चा की राम की तुलसिदास की तुलसिदास के द्वारा जिस राम को रचा गया जिसने राम को अमर बना दिया जिसने राम को मर्यादा पुर्शोतम बना दिया उसकी हमने चर्चा की अगर हम देखें साहितिक द्रस्टी से तो भी उन्होंने संसार को या इस कहिए कि हिंदी साहिति को अपार संपदा दी है जब भी बात रामाइन की होगी रामचरित मानस की होगी तो न सिर्फ भक्ति की बात होगी ग्यान की बात होगी निर्गुन और सगुन की बात होगी सादू और समागम की बात होगी बलके साहितिक चर्चा भी अवश्य होगी तुलसिदास जी ने रामचरित मानस में सभी अलंकारों का और रसों का प्रियोग किया है इतनी सुन्दर चर्चाएं की हैं इतने सुन्दर प्रसंग लिए हैं कि उनके बर्णन भी करना सम्भब नहीं है उन प्रसंगों को एक एक बार में वर्ण किया ही नहीं जा सकता एक एक चौपाई में वह रस वह ग्यान वह भक्ती वह प्रेम और वह साहितिक रसना चुपी है कि उसे किसी भी द्रस्ट से उठा लीजिए आप उसको हर द्रस्ट से पूर्ण ही पाएंगे साहितिक द्रस्ट से देखने वाला व्यक्ति है तो वो देखतार है कि वाह क्या चर्चा की है क्या सुन्दर व्याख्या की है क्या रस है क्या लंकार है कितना सुन्दर वर्ण है कैसे सुन्दर शब्दों का प्रियोग है और यद भक्ति की भाव से देखेंगे तो भक्त तो उसमें डूब डूब जाएगा हर पंक्ती दिल में उतरने वाली हर रचना मन को भाने वाली साहितिक द्रश्टी से पढ़ें तो साहितिक अपार समपदा है भक्ति की द्रश्टी से पढ़ें तो भक्ति का सागर है ग्यान की दृष्टी से पढ़ें तो वेदों का सारा सार भी हमें उसी में मिल जाएगा इतनी सुन्दर रचना है रामचरित मानस रामचरित मानस में तुलसिदास जी ने बादसल भाव का भी बहुत सुन्दर चित्रन किया है बहुत सुन्दर रचना है ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैंजनिया ठुमक ठुमक कर जब चलते हैं तो उनकी पैंजनिया जब बसती है तो राजा रानी परिवार्जन समोहित हो जाते हैं उनके उस रूप पर मोह जाते हैं कहते हैं पीत जीन जंगुली तन सोही किलिकन चित्वन भावत मोही पील ऐसा जवला पहना हुआ है और उनका किलकारना और उनका देखना शर्माना जुग जाना बच्चों की जो मनुभारी चित्रन किया है वह बहुत ही खुबसूरत है रूप राश नप अजिर भिहारी नाचेह निजी प्रतिविम्ब निहारी भगवान स्वयम अपने रूप को देखकर नत्य करते हैं वह भगवान जो सारे संसार को नचाता है वो अपना ही रूप देखकर नत्य कर रहा है बहुत ही खुबसूरत रचना और बादसल भाव का अपार दर्शन शंगार रसका भी सुन्दर चितरन किया है सीता जी पहली बार जब पुष्प बाटेका में राम को देखती हैं तो देखती रह जाती हैं और मन में बड़ी अभिलाशा होती है चाहत होती है कि मुझे यही बर मिले इसी भावना से गौरी पूजा के लिए बुजाती है और वहाँ पर मन ही मना आराधना करती है गौरी मा उनकी आराधना को सुनती है और आशिरवाद देती है परुख श्रूप में सुन सिय सत्य असीस हमारी पूजा ही मन कामना तुम्हारी उन्हें आशिरवाद नहीं दिया उन्होंने का पूजा ही मन कामना तुम्हारी जो तुम्हारी मन में कामना है वो पून हो क्या कामना है नहीं बताया लेकिन इश्वर तो अंतरियामी है मा सब के हिर्दय की बात को स मरियादाओं का तुलसिदाजी ने कहीं पर भी उलंगन नहीं किया राम और सिता मंड़क के बीच बैठे हुए हैं बिवाह का कारिक्रम चल रहा है सिता राम को निहारना चाहती है लेकिन उन्हें देखना मरियादा के अनुकुल नहीं क्या करती है अपने कंगन में जो नग लगे हैं उसमें राम की परचाई पढ़ रही है और वो उस परचाई को निहारना रही है राम को रूप निहारत जान की कंगन की नग की परचाई मात सबै सुक भूले गही पल देखते है पल टारत नहीं टक्टकी लगाकर उस कंगन में देख रही है जिस कंगन में लगी नग भगवान राम की प्रत्रूप को दिखा रहे है उनकी परचाई जिसमें पढ़ रही है उसे लगातार देख रही है एक प्यार भी है मर्यादा भी है लज्जा भी है सौंदर भी है राम को रूप निहारत जान की कंगन की नग की परचाई रूप को निहार रही है लेकिन निहार के इसमें रही है कंगन की नग की परचाई बहुती खुबसूरत मर्यादा पूंग सलज चित्राण आगे बहुती खुबसूरत चित्राण कर रहे हैं इतना सुंदर अलंकारों से भरपूर, रूपक अलंकार, सांग रूपक का बहुती सुंदर चितरन, गिरां अलेन मुख पंकज रोकी, प्रगट नलाज निशा अवलोकी, रूपक अलंकार की बात करें, तो कितना खुब सुरत सांग रूपक का चितरन, गिरां अलेन मुख पंकज रोकी, सीधा जी के रूप सुंदर का चितरन कर रहे हैं, कि उनका मुख कैसा है, कमल के समान, गिरां अलेन मुख पंकज रोकी, पंकज रूपी जो मुख है, उसमें आवणी जो रूपी जो भवरी है, वो बंध हो गई है, आवाज नहीं निकल रही अत्य दिक प्रेम में आवाज भी मूख हो जाती है प्रगटिन अलाज निशाव लो की निशाखे होने पर जिस तरीके से पंकच कमल बंद हो जाता है भंवरी उसमें फज जाती है उसी तरीके से सिता जी के मुख में वानी रूपी भौवरी बंद हो गई है भौती खुपसूरत चित्रा मनुहारी चित्रा और रूपक लंकार का भौती सुन्दर चित्रा भकती रस्तो ख्यर संपून रूप से राम चृत्मारस में भराई हुआ है कि जब जब राम मनुच तन धरही भख्त हेत लीला भौकर ही कि राम अपने लिए नहीं भक्तों की हित के लिए इस संसार में जन्म लेते हैं इस संसार में भक्तों की इक्षाओं को पूर्ण करते हैं राम चरित मारस के प्रारम में ही तुसी दाजी ने विविन कताओं के माध्यम से इसपस्ट किया है कि राम का जन्म सिर्फ दुस्टरों का साहार करने के लिए नहीं हुआ अपने भक्तों की कामना को पूर्ण करने के लिए हुआ है तो भक्ति रस्ट तो मुख्य रस्ट इसका है ही तुलसिदाजी ने करुंड रस, वीर रस, पीवस रस्ट लंका कान में का बहुती सुन्दर मार में चित्रम किया है उनका प्रिय अलंकार, रूपक, यमक रहे है एक उधार देखिए नव कंज लोचन, कंज मुखकर, कंज पद कंजारुना एक ही शब्द को किस तरीके से बिभिन रूपों में उन्होंने चित्रम किया है नव कंज लोचन, कंज मुखकर, कंज पद कंजारुना कैसे कमल है हाथ की उपमा भी कमल से, पैरों की उपमा भी कमल से, आँखों की उपमा भी कमल से, मुख की उपमा भी कमल से लेकिन कितने खुबसूरत अंदाज में मुझे तो नहीं लगता कि किसी और कवी ने कभी ऐसी रचना की हो एक ही उपमान को लेकर कैसा खुबसूरत चित्रन किया है एक ही पंक्ति में अनुप्रास भी है उपमा भी है रूपक भी है और रस और सौंदर की तो कहना ही क्या है कलपनादुबे डॉट कॉम इंटरनेट पे हिंदी साहित और व्याकरन सीखने का आसान उपाए अवग्मानेट तानेट अथक्रेण प्याम जर για चो भी ही सेने ई einzतर सकता है 1 अबसे